साथियों, Congress के नेताओं को सिर्फ अपने बेटे बेटियों की भविष्य की ही चिंता होती है। अच्छा, मैं जरा आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, ठीक से जवाब देंगे? जरा मुझे सब बताइए, ठीक से जवाब देंगे? ऐसे नहीं, पूरी ताकत से बताइए। अच्छा, मुझे बताइए, जो हमारे देश में गांव, शहर, लोग जो चीजें बनाते हैं, वो चीजें ज्यादा से ज्यादा बिकनी चाहिए कि नहीं बिकनी चाहिए? जो हमारे देश में बनता है वो ज्यादा से ज्यादा बिकना चाहिए कि नहीं बिकना चाहिए? अगर वो बिकता है तो हर गरीब को लाभ होता है कि नहीं होता है? जो मजदूर मजदूरी करता है उसको भी लाभ होता है कि नहीं होता है? देश का पैसा देश में रहता है कि नहीं रहता है? अगर उसकी कमाई बढ़ती है तो वो अच्छा करने के लिए आगे बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? अब ये कोई पॉलिटिकल कार्यक्रम है क्या? मुझे बताइए, इसमें कोई भाजपा Congress लेना देना है क्या? ये सब की भलाई का काम है ना। आप में से कोई एक व्यक्ति है जिसने सुना हो कि Congress के किसी नेता ने कहा हो कि भाई वोकल फॉर लोकल, स्थानीय उत्पाद खरीदो, कभी बोला है क्या? कभी बोला है क्या? मुझे बताइए, ये ऐसे लोग देश की सेवा करेंगे क्या? उसमें भी उनको शर्म आती है। मेरे देश के लोग जो चीजें बनाते हैं वो चीजें मेरे देश में बिके, ये कहने में भी जिन दल को शर्म आती है, ऐसे दल को कभी भी मौका नहीं देना चाहिए भाइयों, कभी भी नहीं देना चाहिए। अब देखिए, हमने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना लाए। ये पीएम विश्वकर्मा योजना भी हमारे एमपी के हमारे विश्वकर्मा परिवारों को आधुनिक ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग के दरमियान भी पैसा मिलेगा, उनको आधुनिक औजार मिलेंगे, उनको एक तेरह हजार करोड़ रुपए का पैकेज हमने हमारे विश्वकर्मा भाई बहनों को दिया है। और ये विश्वकर्मा के बिना जीवन चलता ही नहीं है। कुम्हार हो, लोहार हो, सोनार हो, ये सारे जो समाज के लोग हैं, इनकी मेहनत से समाज बनता पनपता है। हमने इनके लिए काम किया है। भाइयों बहनों, अब तो दीवाली और धनतेरस भी आने वाला है। मैं Guna से, एमपी के, देश के सभी नौजवानों से, सभी परिवारों को कहूंगा कि हमारे विश्वकर्मा साथियों से जो उत्पाद बनता है ना, हम उसी के खरीदें, हम मेड इन इंडिया खरीदें।
हम खरीदे इतना ही नहीं, उस दुकान में जाकर के उस वस्तु के साथ जरा सेल्फी लें और वो सेल्फी लेकर के नमो ऐप पर अपलोड करें। पूरा देश देखेगा कि हिंदुस्तान के किस कोने में क्या बन रहा है और कितनी शानदार चीज बन रही है। मैं आपका मार्केटिंग करूंगा नमो ऐप पर, मैं आपकी बनाई हुई चीज दुनिया में बेचने के लिए मेहनत करूंगा, क्योंकि मेरे देश के लोगों की भलाई हो, यही मेरे जीवन का मकसद होता है।